नमस्कार एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर आज है 25 फरवरी याने सुपर इस्टार डाइनी जी का जनम दिन तो आज हम लोग डाइनी जी के जनम दिन स्पेशल में उनके बायोग्राफिक के बारे में बात करेंगे डाइनी जी का पूरा नाम डाइनी डेंजो गपपजी थे डाइनी जी हिंदी फिल्मों के बहुत ही महसूर अभिनेता थे जिहां इन्होंने हिंदी फिल्मों के साथ साथ उन्होंने नेपाली तेलगुवा और तमिल फिल्मों में भी काम किये थे उन्होंने बालिवुड में भी काम किये और डाइनी जी को पदम स्री का भी अवार्ड मिला था वे अपने खलनायक और स्थायक अभनीता के किरदारों के लिए जाने जाते हैं उन्होंने कई फिल्मों में अपनी खालनाई की से लोगों के दिलों को दहसत पैदा किये थे जिहां और डानी जी का जन्मा 25 फरवारी 1948 सिक्किम के एक बुध परिवार में इनका जन्मा हुआ था और बात करें डानी जी के पढ़ाई लिखाएगी तो डानी जी ने अपनी उन्हें से एक्टिंग के गुड़ भी सिखे जिहां और डानी जी की साधी गावा डेंजो गप्पा से हुई और उनके दो बच्चे हैं रेंजिंग डेंजो गप्पा और पेमा डेंजो गप्पा और बात करें डानी जी की शुरुवात जिहां फिल्मी सपर की शुरुवात की तो उन्होंने अपनी फिल्मी केरियर की शुरुआत फिल्म जवरस्ते हुई थी लेकिन फिल्म मेरे अपने में उन्होंने सकरात्मा भूमी का निभाई उन्होंने पहली प्रमुख नकरात्मा भूमी का फिल्म धुन्द में निभाई और इसके बाद वे कई फिल्मों में द बहुत ज़्यादा पसंद किये थे कातिया का जो किरदार था उसे इस फिल्मा के लावा आंधी दुपान जल जला से सनांग और ना जने से बहुत फिल्मे थे जिन में डाइनी जी ने अपनी भूई का निभाय थे जिसे लोगों ने आज तक नहीं भूले हैं और ना कभी भू पाएंगे जिहां तो आज आज आए जान डाइनी जी का जनम दिन तो हम लोगों के तरप से जनम दिन की बहुत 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 बदाई और वे जहान लाइक निके हैं तो लाइक किजेगा शेयर किजेगा थांची दस्ता हमारे विडियो बातिंग करने के लिए